नमस्कार विशे विज्ञान कक्षा सब्तमी पार्ट तीस्टा रेशो से वस्टर तक अध्य समिक्षा इस पार्ट में हमने क्या क्या सिखा ये जानेंगे जन्तू से प्राप्त किये जाने वाले रेशो को जानतो रेशे कहते हैं यानि जो जनतों से रेशे मिलते हैं उन्हें जानतों रेशे कहा जाता है उनके रेशे या फाइबर भेड या याक के बालों से प्राप्त किये जाते हैं जबकि रेशम के फाइबर रेशम कीट के कोकुन से प्राप्त होते हैं उनके रेशे भेड या याक बकरी इन से प्राप होते हैं भेड बकरी याक और अन्य कुछ जन्तों से उन प्राप्त की जाती है उन प्रदान करने वाले इन जन्तों के शरीद बालों से धके होते हैं याने उन जिन जानवरों से प्राप्त की जाती है भेड बकरी याक और ऐसे कुछ अन्य जन्तों इन से प्राप्त की जाती है इनके शरी जो है घने बालों से ढखा रहता है बालों के बीच अधिक मात्रा में वायू आसानी से भर जाती है ये वायू उश्मा की कुछ अलग है अथ इन बाल इन जनतुओं को कर्म रखते हैं उन इन रोयेदार रेशों से प्राप की जाती है इन जनतुओं के बीच में जो हवा है आसानी से भर जाती है वायू जो है उश्मा की कुछ अलग है इसलिए बाल इन जनतुओं को गर्म रखते हैं उन इन रोयेदार रेशों से ही प्राप की जाती है भेड की रोयेदार तोचा पर दो प्रकार के रेशे होते हैं दाडी के रुखे बाल और तोचा के निकट और अवस्तित तंतु रुपी मुलायम बाल यानि भेड की जो रोएदा तोचा है उस पर दो प्रकार के बाल पाये जाते हैं एक दाड़ी के रुखे बाल और दूसरा है तोचा के निकट और ववेस्थित तन्तु रूपी मुलायम बाल तन्तु रूपी मुलायम बालो जैसे विशेश गुण युक्त बेड़े उत्पन करने के लिए जनकों के चयन की यहां प्रक्रिया वर्नात्मक प्रजनन कहलाती है जो चन्तुर रुपी मुलाइंबान है इनसे गुण युक्त बेड़े जो उत्पन करने के लिए जिन जनकों का चेयन किया जाता है इस प्रक्रिया को वर्नात्मक प्रजर्जन कहा जाता है याक की उन तिबबत और लदाख में प्रचलित है या कि उन तिबबत और लदाग में ज़्यादा प्रचरीत मात्रा में पाई जाती है बकरी के बालों से भी उन प्राप्त की जाती है अंगोरा उन को अंगोरा नसल की बकरियों से प्राप्त किया जाता है जो जम्मू एवं कश्मीर की पहाडिक शेत्रों में पाई जाती है जम्मू कश्मीर के पहाडिक शेत्रों में जो बक्री पाई जाती है वहाँ अंगोरा नसला की बक्रियों से प्राप्त की जाती है कश्मीरी बक्री की तोचा के निकट मुलायं बार या फर होते हैं इन से बहतरी शॉले बनाई जाती है जिने पश्मिना शॉल कहते हैं दक्षिड अमेरिका में पाए जाने वाले लामा और एलपेका से भी उन प्राप्त होती हैं जब पाली गई भेड के शरीर पर बालों की घनी वृद्धी हो जाती है तो उन प्राप्त करने के लिए उसके ब बालों को काट करके उससे उन प्राप्त करते हैं भेड के बालों को तोचा की पतली परत के साथ शरीर से उतार लिया जाता है यहां प्रक्रिया उन की कटाई कहलाती है बेड से तोचा से उतारे गए बालों को टंकियों में डाल कर अच्छी तरह से धोया जाता है जिसे से उनकी चिकनाई, धूल और गर्थ निकल जाए यहां प्रक्रम अभी मार्जन कहलाता है बेड़ों से जो बाल उतारे गए उन बालों को टंकियों में डाल कर अच्छी तरह से दोया जाता है जिसे से उनकी बालों पे लगेवे चिकनाई, धूल या मिटी जो भी है वो सारी की सारी निकल जाए इस प्रक्रिया को अभी मार्जन कहते है रेशम किटों से रेशम तथा भेड़, बखरी एवं याक से उन प्राप्त की जाती है अतर रेशम और उन जानतव रेशे है उन्ट, लामा, एलपेका के बालों को भी उन प्राप्त करने के लिए संसाधित किया जाता है यानि उन्ट, लामा और एलपेका से भी उन प्राप्त की जाती है उन्ट राजस्तान में या मुरुस्तरी भागों में पाया जाता है और लामा और एलपेका दक्षिनी अमेरिका में पाया जाते है भारत में अधिकतर भेड़ों को उन प्राप्त करने के लिए पाला जाता ह बेट के शरीर से बालों को उतार कर पहले अभी मार्जन वोक्षटाई की जाती है और फिर सुखाने के बाद उन्हें कात कर उनसे उन प्राप्थ की जाती है यानि बेट के शरीर से बालो को काट कर अभी मारजन हो चट अचन करते हैं फिर उसको सुखा करके और उन्हें काट करके उससे उन हमें प्राप्त होती है अपने जीवन चक्र में रेशम कीट रेशम के रेशो की कताई करके कोक्षो बनाते हैं रेशम कीट का जो जीवन चक्र है उसमें रेशम कीट रेशम के रेशो की कताई करके कोकुन बनाते हैं रेशम फाइबर प्रोटिन से बनने होते हैं रेशम का जो फाइबर है वो प्रोटिन का बना होता है कोकुन से रेशम के रेशो को प्रत्थक करके उनका संसादन किया जाता है और फिर रेशम का धागा बनाया जाता है इस प्रक्रम को रेलिंग कहते है यानि कोकुन से रेशम के रेशों को अलग करके उसको संसाधन करते हैं और फिर रेशम का धागा बनता है इस क्रिया को रेलिंग कहा जाता है बुनकर रेशम के धागों से रेशम के वस्ट बुनते हैं जो बुनकर हैं कपड़े बुनने उनने वाले उहां बुनकर रेशम के धागों से रेशम के वस्ट बुनते हैं अभ्यास संभवता आपने नसरी कक्षा में निम्न लिखित पंक्तियां पड़ी होगी बाबा ब्लेक शीप हैव यू एनिवल इसका मतलब है कि ब्लेक शीप याने काली भेड़े के किन भागों में उन होती है बाबा ब्लेक शीप हैव यू एनिवल याने ब्लेक शीप के या काली भेड़े के किन भागों में उन होती है तो ब्लेक शीप या काली भेड़ के पीट वो पेट पर उन होती है इसका मतलब है मेमने या लेम के सफेद रोमों का क्या तातपरिय है मेरी हैड लेटिल लेम होस फ्लिस वास वाइट एस नो याने या लेम के सफेद रोमों का क्या तातपरिया सफेद वालों से है जो उन बनाने में काम आता है इसका पहले का उतर है क्या काली बेड के किन भागों में उन होती है तो काली बेड के पीट वा पेट पर उन होती है और मेमने या लेम के सफ़ेद रोमों का अर्थ है या तातपरी है सफ़ेद वालों से जो उन बनाने में काम आते है प्रश्ण क्रमांग दो रेशम कीट और केटल पिलर लार्वा है सही विकल्प चुनिये याने रेशम कीट और केटल पिलर रार्वा है इसका सही विकल्प है को केवल और खो केवल ब ग और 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 ग नहीं और नहीं ब तो इसका उत्तर है केवल और यानि जो रालवा है वहां रेशम कीट है प्रश्ण करमांग तीन नीमने लिखित में से किसे से उन प्राप्त होती है याक, उन्ट, बकरी या घने बालो वाला कुत्ता प्रश्ण करमांग तीन नीमने लिखित में से किसे से उन प्राप्त नहीं होती याग, उन्ट, बकरी या घने बालो वाला कुत्ता इसका उत्तर है घने बालो वाला कुत्ता इसे से उन्ट हमें प्राप्त नहीं होती प्रश्टन क्रमांग चार निम ने लिखी शब्दों का क्या अर्थ है? पहला है पालन, पालन का अर्थ है किसी को पालना, पोस्ना, पालन कहलाता है जैसे रेशम कीट पालन, भेट पालन, मच्छी पालन, आदी यानि पालन का अर्थ हो गया किसी को पालना, पोस्ना, पालन कहलाता है दूसरा है उनकटाई उनकटाई का अर्थ है भेड के बालों को तोचा की पतली परत के साथ शरीर से उताने की प्रक्रिया उनकटाई कहलाती है यहने उन कटाई का मतलब हुआ कि भेट के वालों पे जो पेट के वालों के साथ तोचा की पतली परत के साथ शरीर से उताने की प्रक्रिया है उन कटाई कहलाती है रेशम कीट पालन रेशम प्राप्त करने के लिए रेशम के कीट को पालना रेशम कीट पालन या सेरी कर्चर कहते है प्रश्ण क्रमंग पांच उनके संसादन के विभिन चर्णों के क्रम में कुछ चरण निचे दिये गए है शेश चर्णों को उनके सही करम में लिखिए उनकटाई, खाली जगे, छंटाई और खाली जगे पहला आएगा सही करम, उनकटाई, अभी मार्जन, छंटाई, रंगाई और लिरिंग रेशम कीट के जीवन चक्र की उन दो अवस्ताओं के चित्र बनाई है जो प्रत्यक्ष रूप से रेशम कीट के उत्पादन से संबंदित है इसका उत्तर प्रेश करमांग 30 पे दिया हुआ है प्रश्ण करमांग 30 पे इसका उत्तर दिया है उसमें से आपको चित्र बनाना है प्रश्ण करमांग साथ नीमन लिखित में से कौन से दो शब्द रेशम उत्पादन से संबंदित है रेशम कीट पालन, पुश्प क्रिशी, शेहतुत क्रिशी, मदुमक्षी पालन या वनवर्धन यहने रेशम उत्पादन से संबंदित क्या है इसका उत्तर बताना है इसमें संकेत दिये वे पहला संकेते रेशम उत्पादन में शेयतुत की पत्यों की खेती और रेशम किटों को पालना सम्मेली थे दूसरा शेयतुत का वेग्यानिक नाम मौरस एलबा है इसमें से हमें उत्तर चाटना है कि रेशम उत्पादन से सम्मदित क्या है रेशम कीट पालन और शेयतुत क्रेशी यानि शेयतुत की खेती और रेशम कीट पालन रेशन उत्पादन से संबद ही थे पुष्पकी खेती यह नहीं है मदुमक्षे पालन याने मदुमक्यों का पालन यह भी नहीं है और वन वर्धन भी नहीं है प्रश्णक्रमांक आर्थ कॉलम A में दिये गए शब्तो कॉलम B में दिये गए वाक्यों से मिलाई है अभी मार्जन अभी माजन का अर्थ है काटी गई उन की सफाई अभी माजन याने काटी गई उन की सफाई शेयतुत की पतिया शेयतुत की जो पतिया है वह रेशम कीट का भोजन है याक उन देने वाला जन्तू याक है जो उन देता है और कोकुन, रेशम फाइबर उत्पन करता है, धन्यवाद